Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? आज के इस वीडियो में बस ये ध्यान से सुन लेना मेरी बात को। ये जो गोरखपुर यूनिवर्सिटी है आपकी, जिसे हम डीडीयू गोरखपुर यूनिवर्सिटी कहते हैं, ठीक है, तो डीडीयू यूनिवर्सिटी की बात करने वाले हैं, गोरखपुर यूनिवर्सिटी की बात करने वाले हैं, ठीक है। तो याद रखना, मैं आपको जो भी छात्र केवल उनके लिए है ये इंपॉर्टेंट, केवल केवल बात करने वाला हूं, केवल डीडी यूनिवर्सिटी के लिए है। बाकी जो ऑल यूनिवर्सिटियां हैं और यूनिवर्सिटी उनके लिए मैंने अलग से डाल रखे हैं। ये क्वेश्चन केवल डीडी यूनिवर्सिटी के लिए, केवल इसमें से 10 से 11 क्वेश्चन आपको पढ़ना है। 10 से 11 क्वेश्चन आप पढ़ने के बाद आप ये कहेंगे कि सर ये 70% नहीं बल्कि 80% प्लस आएगा। 80% की गारंटी दे सकता हूं ये 10 से 11 क्वेश्चन पढ़ने के बाद में। पेपर समझ लो लीक हो गया, समझ रहे हो मेरी बात का? इस बात को याद रखना गोरखपुर यूनिवर्सिटी वालों, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और जो कह रहा हूं वही क्वेश्चन पढ़ के चले जाना, पेपर में यही छपेगा, इससे बाहर कुछ नहीं आने वाला है। आप Paper Hacker पर पहली बार आए हैं ना, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करो, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करो। अभी ये जियोग्राफी का फ़र्स्ट Paper आप देख रहे हैं, जियोग्राफी जिसे हम इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक या फिर इकोनॉमिक्स जियोग्राफी भी बोलते हैं, ठीक है। तो इकोनॉमिक जियोग्राफी जिसे अर्थ भूगोल भी बोलते हैं, आर्थिक भूगोल, ठीक है, ठीक है, अर्थशास्त्र होता है ना इकोनॉमिक्स भाई, तो यहां इकोनॉमिक जियोग्राफी जो आपका पेपर का नाम हो जाएगा, जियोग्राफी का आपका फ़र्स्ट Paper है, याद रखना। और BA 2nd Year वालों की बात करने वाला हूं। और आप यहां देख रहे हैं ना, पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये क्वेश्चन पर टिक लगा लेना। मैंने कहा 10 से 11 क्वेश्चन पढ़ने के बाद में आप 80% प्लस लाओगे तो प्लस लाओगे, इस बात को याद रखो। Paper Hacker पर भरोसा करो, आपके पेपर में यही क्वेश्चन छपेंगे। आपके पास नोट्स, बुक, गैस पेपर जो भी आपसे तैयारी कर रहे हैं, सीरीज वगैरह मार्केट से लेके आए, उस पर आप अभी टिक लगा लो जो क्वेश्चन बना रहा हूं। पहला क्वेश्चन है आर्थिक भूगोल का अर्थ, मतलब कि परिभाषा क्या होती है, उसके बारे में आप देखेंगे कि आर्थिक भूगोल को अच्छी तरीके से आपको याद कर लेना है। ये क्वेश्चन आपका लॉन्ग में भी मिलेगा देखने को, ठीक है। उसके बाद में आता है मिट्टी का वर्गीकरण, मतलब कि मिट्टी कितने प्रकार की होती है, उनका वर्गीकरण आप किस तरीके से करेंगे, प्रकार देखेंगे मिट्टी के, ठीक है, उनके बारे में। 8 प्रकार की मृदा होती है, सॉइल होती है, उसके बारे में। अब देखो वन और जल संसाधन आप जानते हैं, वन, वन मतलब कि जो फॉरेस्ट है, जल और वाटर, उनका आपको संसाधन बताना है, कौन कौन से संसाधन है उसके बारे में। मत्स्य पालन जानते हो, मच्छी पालन कैसे होता है, मच्छी पालन का आपको वर्णन देख लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, बहुत बहुत इंपोर्टेंट है। अब देखो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता है कृषि के प्रकार, कृषि के कितने टाइप होते हैं आपसे इस तरीके से पूछेगा। और सबसे महत्वपूर्ण कृषि कौन कौन सी है, जैसे कि आपसे पूछेगा कि कृषि के मतलब फस, जो फसल होते हैं उनके वितरणों के बारे में, उनके उत्पादन कैसे होता है, जैसे कि चावल है, गेहूं है और गन्ना, ये तीन फसल याद कर लेना, बाकी कुछ मत पढ़ना। गन्ना, गेहूं और चावल की खेती कैसे की जाती है, कौन कौन से क्या क्या करते हैं, धान जब हो जाते हैं तो कैसे उसको अलग किया जाता है, क्या किया जाता है, वो सब कुछ प्रोसेस आपको पूरा लिखना है।
उसके बाद में वृक्ष, देखो कह सकते हैं वृक्षारोपण फसलें, जैसे वृक्षारोपण फसलें कौन कौन सी होती हैं, जैसे कि आपकी चाय हो गई, कॉफी हो गई, रबड़ हो गई, जैसे रबड़ कहते हैं ना रबड़, तो रबड़ हो गई, चाय हो गई, टी वगैरह, कॉफी हो गई, ये हमारी वृक्षारोपण फसलें होती हैं। इन फसलों के बारे में ये कैसे तैयार की जाती हैं, क्या होती है, कौन से मौसम में होती हैं, आप इनके बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ लेना। आप इनको बड़े आराम से बना बना के करके आओगे, कोई भी क्वेश्चन छोड़ के मत आना। जो भी क्वेश्चन है यदि छूट जाता है तो बना बना के जरूर करके आना, याद नहीं आ रहा है तुम्हें लेकिन छोड़ के नहीं आना है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है कि भैया एक आता है बॉन, देखो याद रखना बॉन थुनेन का कृषि स्थान का सिद्धांत क्या रहा है, मतलब कि जो बॉन थुनेन थे उनका कृषि में स्थान का जो सिद्धांत, उन्होंने एक सिद्धांत दिया था, उस सिद्धांत के बारे में याद कर लेना, ये मोस्ट है, ठीक है। उसके बाद में आपसे आता है खनिज और वैद्युत संसाधन कौन कौन से होते हैं। देखो अब खनिज और वैद्युत संसाधन के अंतर्गत आपका आस्क आ जाता है, बॉक्साइट आ जाता है, पेट्रोलियम आ जाता है, प्राकृतिक गैस आती है, तो प्राकृतिक गैस को आप याद कर लीजिए, पेट्रोलियम को याद कर लीजिए और आस्क को याद कर लेना। बॉक्साइट को आप छोड़ सकते हैं, परमाणु शक्ति को आप छोड़ सकते हैं, लेकिन परमाणु शक्ति इनको एक बार पढ़ के यदि आप चले जाओगे और गलती से भी पेपर में आ जाता है तो आप लिखाओगे। मेरे हिसाब से तीनों को आप अच्छी तरीके से पढ़ लेना, यहीं से आ जाएगा, लेकिन आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी पढ़ सकते हो, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आया, देखो विश्व के प्रमुख उद्योग कौन कौन से हैं। अब देखो उद्योग पर मोस्ट इंपोर्टेंट है, कौन कौन से उद्योगों को आपको याद करना है, प्रमुख उद्योग बता रहा हूं, इन तीन उद्योग को पढ़ लेना, एक कपास वाला उद्योग, एक रेशम वाला, एक ऊनी वाला। ऊनी वाला इतना नहीं आएगा, लेकिन आप रेशम और कपास को पढ़ लेना, यहीं से पेपर में फंस जाएगा। और आपको मैं बताने वाला हूं अस्सी परसेंट प्लस आपको देखने को मिलेगा। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है आपके एग्जाम 2022 में जो आपका अभी हो रहा है गोरखपुर यूनिवर्सिटी वालों, याद रख लेना। सारी यूनिवर्सिटी, सारे पेपर बना रहा हूं मैं, सारी यूनिवर्सिटी के लिए इंपोर्टेंट वही बता रहा हूं, ठीक है। ये केवल गोरखपुर यूनिवर्सिटी के लिए जो पेपर आपका लीक हो चुका है इसको इसके बारे में है अल्फ्रेड वेबर थे, उनका औद्योगिक स्थान सिद्धांत क्या रहा है, औद्योगिक स्थान में उनका सिद्धांत किस तरीके से सिद्धांत की उन्होंने विवेचना की थी, उसके बारे में आपको याद कर लेना है, ठीक है। देखो बस अब क्वेश्चन खत्म हो गया, ये क्वेश्चन दो तीन क्वेश्चन है बस, उसके बाद खत्म हो गया। देखो यहां बोला गया है थ्री डी, थ्री डी विश्व के देशों में औद्योगिकरण की समस्याएं, उनकी संभावनाओं का वर्णन करो। ये मोस्ट इंपोर्टेंट पर टिक लगा लेना कि थ्री डी जो थ्री डी विश्व श्रेणी होती है उसमें जो देशों के जो औद्योगिकरण की जो समस्याएं आई हैं, कौन कौन सी ठीक है संभावनाएं हैं, उन संभावनाएं उनकी समस्याओं के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। इसको आप याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर याद कर लीजिए, वो होता है अंतरराष्ट्रीय व्यापार किसे कहते हैं। अंतरराष्ट्रीय व्यापार के बारे में आपको याद कर लेना है और उनको व्यापार में क्या क्या बेचा जाता है, क्या खरीदा जाता है, वो आप देखेंगे।
विश्व व्यापार को आप याद कर लेना, संगठन की भूमिका क्या होती है, विश्व व्यापार में संगठन की भूमिका क्या होती है, संगठन की भूमिका क्या होती है, याद रखना विश्व व्यापार में संगठन की भूमिका क्या होती है। इस तरीके से आपसे क्वेश्चन बनेगा। अंतरराष्ट्रीय व्यापार मैंने आपको बताया, यही आपसे पूछा गया अंतरराष्ट्रीय व्यापार ब्लॉक जो होते हैं, अंतरराष्ट्रीय व्यापार ब्लॉक जो होते हैं, जैसे कि आपको सबसे ज्यादा पूछता है नफ्टा, जिसे कहते हैं N A F T A, ठीक है, नफ्टा भी आपसे पूछेगा, या आपसे पूछेगा यूरोपीय संघ के बारे में, यूरोपीय संघ क्या होता है नफ्टा के बारे में ये, और साथ ही साथ आपसे पूछ लेगा ए एस ई ए एन, ठीक है, जिसे हम कहते हैं आसियान। तो इसके बारे में अंतरराष्ट्रीय ब्लॉक होते हैं, मैं तीन ब्लॉक यहां दे रखे हैं जो आपके लिए एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। ये था 2022 में आने वाले क्वेश्चन जो आपके पेपर में अभी आ रहे हैं, लीक हो चुका है पेपर, यहां से बाहर कुछ नहीं जाएगा। आप अपने बुक नोट्स गेस पेपर में टिक लगा लो कि आपको बस ये पढ़ना है और अच्छे तरीके से पढ़ के जाना है। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को प्रेस करेंगे। Thank you for watching this video, channel को अभी सब्सक्राइब कर लेना।